गाइस आम नाट कमिंग पर दिस तुम्हें अगर कपडों पर कमेंट करना है न अपनी करकर और अपनी माँ भेंट के घर पर जाके करो मेरे कपडों पर कोई कमेंट की करेगा आज की बाद शिट ऑन गाइस ड्रेस रणवीर सिंग जब कुछ पहन के आता है तब मैंने नहीं सुनाए तुम लोग के मूसे के आज धंके कपड़े पहन के आया है दिन वाई यू कमेंटिंग उन विमन्स ड्रेस क्यों कमेंट कर रहे हैं किसी लड़की के कपड़ों के उप़र मतलब दिस इस सो फगड़ा देते है आज के इस तक्रीर में मैं उन बातों पर तवज्जू नहीं दूँगा मेरी तक्रीर उन बातों पर मबनी नहीं है जो साइन्सदार या गैर तज्रुबेकार एक्सपर्ट्स खवातिन के बारे में कहते हैं आज की तक्रीर मैं उन बातों पर करूँगा जो हकीकत और तज्रुबे से साबित हो सकती है अगर हम इसलाम में खवातिन के हुकुक वेस्टर्न मीडिया के नजरिये से मग्रिबी मीडिया के नजरिये से देखेंगे तो हमें मानना पड़ेगा इसलाम में खवातिन को जलील किया जाता है इसलाम में खावातीन के साथ परता हुसा ही नहीं अगर हम इसलाम में खावातीन के हुकुक वेस्टर्न मीडिया के नजरिये से देखते हैं क्योंकि दे वेस्टर्न टॉक आफ वुमेंस लिबराइजेशन is nothing but a disguised form of exploitation of a body, deprivation of honor and degradation of a soul ये मगरिबी नारा, आजाद ये निस्वा का, हकीकत में आउरतों के इजद को लुटता है आउरतों के आबरू को लुटता है, आउरतों को जलील करता है ये मगरिबी तहजीब जो कहती है के खवातीन को हम ऊचा मकाम दे रहे है हकीकत में उन्हें एक तवाइब बनाता है हकीकत में उन्हें रखेल बनाता है उन्हें बाजार की जिनत बनाता है आर्ट और कल्चर के रंगीन पर्दे के पीछे इसलाम ने, अलहम्दलिल्ला, चवदा सो साल पहले खवातीन को अपने हुक दिये वो दोर अयामुल जहलिया कहलाता था, जब कुरान शेरिफ नाजिल हुआ वो दोर को कहते थे, अयामुल जहलिया, अस वक्त अलहम्दलिल्ला, इसलाम ने खवातीन को अपने हुक दिये आज की दुनिया की आबादी में से तकरीबन 20 से 25 पीसद मुस्लिम है और कई मुक्तलिफ मुस्लिम माश्रे है, कुछ इसलाम के करीब है, कुछ इसलाम से दूर है इसलाम में खवातीन की हुकुक को जानने के लिए हमें मुस्लिम माश्रे को नहीं देखना चाहिए मुसल्मानों के तरफ नहीं देखना चाहिए अगर सही तरीके से आप जानना चाहते है इसलाम में खावातिन के हुकुक क्या है हमें तहकी करना चाहिए इसलाम के मजभे किताब की जो बुनियादी किताबे है इसलाम में उसको हमें पढ़ना चाहिए जानने के लिए इसलाम में खवातिन के हुकुक क्या है इसलाम में बुनियादी किताबे है कुरान और सभी हदीस कुरान और सभी हदीस कभी भी आपस में नहीं टकराएंगे मैं जानता हूँ कि इस मुदू पे इसलाम में खवातिन के हुकुक अकसर कई बार उल्माओं का एक्तिलाफ है इसकी वज़े है क्यूंकि कई बार एक कुरान मजीद की आयत को देखते है और बाकी सारे आयतों को नदर अन्दास करते है अगर कुरान मजीद को एक साथ में पढ़ा जाएंगा मुकम्मल तो पे तो जितने भी एक्तिलाफ है अकसर ये एक्तिलाफ दूर हो जाएंगे अगर कोई दो तीन राय है तो स़ह राय जानने के लिए हमें देखना चाहिए स़ह हदीछ में इसकी तफसीर क्या है अगर ये इक्तियार क्या जाए तो इंशा circa Allah जितने भी इक्तिलाफ है वो मिड़ जाएंगे इसलाम में मर्द और और औरत का दर्जा बराबर है लेकिन बराबर दर्जे का मतलब ये नहीं कि औरत और मर्द हू बहू है औरत और मर्द का दर्जा इसलाम में बराबर है लेकिन उसका मतलब ये नहीं कि आउरत और मर्द हू बहू यक्सा है क्योंकि अल्ला सुभानावताला ने आउरत और मर्द को Physiologically Different बनाया है Biologically Different बनाया है Psychologically Different बनाया है Physically Different बनाया है जिसमानी तोर पे आउरत और मर्द अलग है जहनी तोर पे अलग है Depending upon the makeup वो अलग तरीके से बनाया है उसी तरीके से उनका रोल जो है वो एलाइदा है डिफरेंट है आज की इस तक्रीर इसलाम में खवातीन के हुकुक को मैंने छे हिस्तों में बाता है इसलाम में खवातीन के रोहाने हुकुक इसलाम में खवातीन के माशी हुकुक इसलाम में खवातीन के तालिमी हुकुक इसलाम में खवातीन के कानूनी हुकुक और इसलाम में खवातीन के सियासी हुकुक हम पहले गौर करेंगे इसलाम में खवातिन के रूहानी हुकुक पर अक्सर गैर मुस्लिम को ये गलत फह्मी है कि इसलाम में जन्नत सिर्फ मर्दों के लिए है खवातिन जन्नत में जाही नहीं सकते उनकी ये गलत फह्मी है ये गलत फहिमी को दूर करने के लिए कुरान मजीद की एक आयत ही काफी है अला तला फर्माते है सुरे निसा में सुरा नमबर चार आयत नमबर 124 में मतलब अगर आप में से कोई भी शख्स चाहे आउरत या मर्द हो और वो अच्छे आमाल करता है और वो मुमिन है तो इन्शाला वो जन्नत में जाएंगा और उसके साथ कोई भी नाइनसाफी नहीं होगी आप अला तला फर्माते वमैं यामल मिनसौलिहाती मिन्जगिन वउनसा कि अल्ला तला कोई भी शख्स हो चाहे मर्द या उरत अगर अच्छे आमाल करता है और मुमिन है तो इन्शाला जन्नत में जाएंगा अल्ला तला इस पैगाम को फिर से दोराते है सुरह नहल में सुरह नम्मर 16 आयत नमर 97 में कि अगर आप में से कोई भी शख्स चाहे मर्द हो या औरत अगर अच्छे काम करता है और इमान रखता है उसे इनाम दिया जाएंगा अल्ला तला फर्माते सुरह निसा में सुरह नमर चार आयत नमर एक